C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक बीस, बूंद बूंद से, सफ़ा नंबर 132 माधो राजस्थान के बज्जू गाँव में रहता था। ये एक छोटा सा गाँव है। इसे मुश्किल से ही गाँव कहा जा सकता है। देखो तो चारों तरफ़ रेत ही रेत दिखाई देती है। कभी रेत नहीं उड़ती, तब कुछ घर दिखाई दे जाते हैं। माधो के घर में सब परेशान हैं। वैसे ही हर साल गर्मियों में पानी की बहुत कमी होती है। इस साल तो बिल्कुल ही बारिश नहीं हुई, इसलिए उसकी माँ और बहन को पानी लाने के लिए भी दूर जाना पड़ता है। पास वाली बावली सूख जो गई है। हर रोज चार घड़े पानी जमा करने में ही कई घंटे निकल जाते हैं। गरम रेत में चल चलकर उनके पाँव तो जलते ही हैं, छाले भी पड़ जाते हैं। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है, जहाँ चंद खवातीन अपने सर और कमर पर मटके लिए हुए हैं और पानी लेने जा रही हैं। एक खातून अपने मटके में पानी भर रही है। ऊपर की तस्वीर में औरतों को दूर से जाकर पानी लाते हुए और भरते हुए दिखाया गया है। सनफी तासुब से मुतालिक मसाइल पर जमात में बातचीत करें। सफ़ा नंबर 133 गाँव में खुशी की लहर तब दौड़ती है जब कभी रेलगाड़ी से पानी आता है। माधो के वालिद oont गाड़ी में पानी लाने जाते हैं, लेकिन ऐसा मौका अक्सर नहीं आता। लोग कई कई रोज तक पानी का इंतज़ार करते ही रह जाते हैं। कुछ लोग बारिश का पानी जमा करते हैं। ये एक ख़ास तरीके से किया जाता है। टैंक बनाकर। क्या तुम जानते हो टैंक क्या होता है और इसे कैसे बनाते हैं? आँगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टैंक बनाते हैं। टैंक को ढक्कन से बंद रखते हैं। घर की छत को कुछ ढलवां बना देते हैं, जिससे छत पर पड़ने वाला बारिश का पानी नाली के ज़रिए नीचे टैंक में जमा हो जाता है।
छत की नाली पर जाली लगा देते हैं ताकि कूड़ा करकट टैंक में ना जा सके। ये पानी साफ करके पीने के काम में लाया जाता है। कभी-कभी गांव के एक टैंक से माधो को भी पानी लाने की इजाज़त मिल जाती है। सोचो, पानी की कमी से लोगों को क्या-क्या परेशानियां होती होंगी। माधो के गांव के लोग पीने का पानी कहाँ से लाते हैं? माधो के घर में पानी भरकर कौन लाता है? टैंक में जमा किया गया पानी ज़्यादातर पीने के काम में ही आता है। क्यों? अब तुम बताओ, क्या तुम्हारे घर में भी बारिश का पानी जमा किया जाता है? अगर हाँ तो कैसे? क्या पानी जमा करने का कोई और तरीका भी हो सकता है? अगर पानी जमा करने के मकामी तरीक़ों पर बच्चे अपने अपने तजुर्बात सुनाएं तो किताबी इल्म को ज़िंदगी के तजुर्बात से वाबस्ता कर सकेंगे। इस सफ़े की बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक मकान है। मकान की छत और छत से उतरती हुई नाली, जो कि आंगन के नीचे बने टैंक तक जा रही है और उस टैंक पर ढके हुए ढक्कन को भी दिखाया गया है। सफ़ा नंबर 134। माधो की तरह सोनल के घर भी पानी की किल्लत रहती है। सोनल भावनगर शहर में रहती है। नल में रोज़ सिर्फ आधे घंटे के लिए पानी आता है। मोहल्ले भर के लोग एक ही नल से पानी भरते हैं। सोचो कितना बुरा हाल होता होगा। लेकिन सोनल पानी भरने के लिए डटी रहती है। जब मौका मिलता है बाल्टी भर ही लेती है, चाहे बूंद बूंद करके। आओ मालूम करें कि कितनी बूंदों से कटोरी या जग भरता है। तस्वीर में दिखाए गए तरीके से ये सरगर्मी करो, मालूम करो और खाली खाने में लिखो। यहाँ चार तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर, एक चम्मच में कितनी बूंदें हैं? यहाँ एक चम्मच और दो बूंदें दिखाई गई हैं। दूसरी तस्वीर, एक कटोरी में कितनी बूंदें? यहाँ एक चम्मच और एक कटोरी दिखाई गई है। तीसरी तस्वीर, एक मग में कितनी कटोरी? यहाँ एक मग और कटोरी की तस्वीर दिखाई गई है। चौथी तस्वीर, एक बाल्टी में कितने मग? यहाँ बाल्टी और मग की तस्वीर दिखाई गई है। आपके जवाबात के लिए यहाँ एक बॉक्स मौजूद है।
देखा, बूंद बूंद से मिला कितना पानी। सफ़ा नंबर 135। अगर नल से बूंद बूंद पानी टपकता रहेगा तो कितना पानी बर्बाद होगा। इन तस्वीरों में ऐसा ही कुछ हो रहा है। यहाँ दो तस्वीरें हैं। एक तस्वीर में नल से पानी बेतहाशा बह रहा है और एक बच्चा अपने दांतों में ब्रश कर रहा है। दूसरी तस्वीर में एक नल से बूंद बूंद पानी टपक रहा है। पानी की बचत के लिए तुम क्या कुछ सोच सकते हो? अपनी राय लिखकर बताओ। क्या तुमने अपने घर में, स्कूल में या रास्ते में पानी को बेकार बहते हुए देखा है? कहाँ? अगले सफ़े पर दी गई तस्वीर को देखो और बातचीत करो। क्या एक बार पानी से काम करने के बाद उसी पानी से कुछ और काम लिया जा सकता है? जिन जगहों पर पानी की किल्लत होती है, वहाँ लोग पानी की बचत करने और उसके दोबारा इस्तेमाल करने के कई तरीक़े इख्तियार करते हैं। ऐसा वो लोग मजबूरी में करते हैं। इस बात को समझकर बच्चे अपनी ज़िंदगी में पानी की बचत के कुछ तरीक़े अपनाएँ तो पानी सबके लिए की ज़रबुल मसल बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। सफ़ा नंबर 136। इस सफ़े पर तीन तस्वीर दिखाई गई हैं। पहली तस्वीर में एक खातून दो मटके लिए हुए जा रही है। दूसरी तस्वीर में वही खातून एक पलंग पर बैठकर नहा रही है, लेकिन पलंग के नीचे एक खाली ताशला भी है जिसमें नहाने का पानी जमा हो रहा है। तीसरी तस्वीर में खातून इस्तेमाल किए हुए पानी से गाय को नहला रही है और वो पानी करीब की क्यारियों में जा रहा है। अलग अलग रंगों से लकीरें खींच कर देखो कि किस काम के बाद क्या काम करोगे ताकि वही पानी बार बार इस्तेमाल हो सके। एक मिसाल नीचे दी गई है। हाथ मुंह धोना, कपड़े धोना, फल सब्जी धोना, पोछा लगाना, पौधों में डालना, बैतुल खला में डालना। यहाँ मिसाल के तौर पर फल सब्जी धोना के बॉक्स को पौधों में डालने के बॉक्स से मिलान किया गया है। तुमने पानी के बार बार इस्तेमाल करने के कुछ तरीक़े तजवीज़ किए। ये तरीक़े लोग ज़्यादातर मजबूरी में ही इख्तियार करते हैं जब पानी की बहुत कमी होती है। जानते हो, पानी की कमी इसलिए भी होती है क्योंकि कुछ लोग पानी ज़ाया करते हैं।
सोचो कितना अच्छा हो अगर सभी को पानी मिले। इस्तेमाल शुदा पानी के दोबारा इस्तेमाल पर गुफ्तगू करें। ये गुफ्तगू पानी की बचत की अहमियत को वाज़ेह करने में मददगार होगी। इसके बारे में बच्चों के राय मशवरे सुनना और उनको रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपनाना मुफीद होगा। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का बीसवां सबक बूंद बूंद से यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.